हेलो बच्चों, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं नाइन्थ क्लास का fifth chapter pollination and fertilization. और आज हम इस चीज़ के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे कि हमारा जो पॉलिनेशन है वो क्या होता है और जो हमारा जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस है हमारे प्लांट्स में वो किस हिसाब से होता है, उसके लिए क्या-क्या फैक्टर्स की ज़रूरत पड़ती है। आज हम इस चीज़ के बारे में इस टॉपिक में आगे देखेंगे। और बच्चों, मुझे आपसे एक बात कहनी थी, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं चाहती हूँ कि आप करिए। अगर आपको नाइन्थ का कंटेंट देखना है, ICSE का कंटेंट, टेंथ का, तो आपको यहाँ पे सब कुछ मिलेगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और पॉलिनेशन और फर्टिलाइजेशन के बारे में देखते हैं। अब हम देखते हैं कि हमारा पॉलिनेशन क्या होता है। पॉलिनेशन में हमें दो चीज़ों की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ज़रूरत होती है। पहला हमारा होता है स्टेमन्स एंड सेकंड होता है हमारा स्टिग्मा। ये हमने आपको पहले चैप्टर में भी बताया था मैंने आपको कि जो स्टेमन्स होते हैं वो हमारे male reproductive part of a flower होता है और जो हमारा स्टिग्मा होता है वो हमारा female reproductive part of a flower होता है। तो इन दोनों के क्रॉस, इन दोनों के पॉलिनेशन से हमारा क्या बनता है, फर्टिलाइजेशन होता है। तो पॉलिनेशन एक ऐसा प्रोसेस है जो हमारा क्या करवाता है, आगे जाके फर्टिलाइजेशन करवाता है हमारे प्लांट्स में। तो इसमें आपको लिखा गया है जो हमारे जो एंथर्स होते हैं स्टेमन्स के, वो क्या करते हैं, हमारे एक पाउडरी मटेरियल फॉर्म करते हैं जिसे हम पॉलन कहते हैं, और जिसमें हमारे क्या पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स, उन्हें हम क्या कहते हैं, पॉलन ग्रेन्स कहते हैं। और यही पॉलन ग्रेन्स में क्या कंसिस्ट होता है, न्यूक्लियाई कंसिस्ट होता है, जो हमारे किस में पार्ट करता है, हमारे रिप्रोडक्शन में। और इस प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए हमारा फॉर्मेशन ऑफ फ्रूट्स और सीड का होना क्या है, हमारा पहला स्टेप होना ज़रूरी है। तो पहले स्टेप के लिए हमें क्या होना चाहिए, हमारा जो पॉलन ग्रेन है वो हमारे स्टिग्मा तक पहुंचना चाहिए। और स्टिग्मा क्या है, हमारा female reproductive part of a flower है। तो जो हमारे जो पॉलन ग्रेन्स है वो स्टिग्मा तक पहुंच जाने चाहिए। जब वो स्टिग्मा पे पहुंचेंगे तब जाके हमारा क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। अब हम देखते हैं कि इस, इसमें तीन प्रोसेस होते हैं, तीन टाइप के हमारे पॉलिनेशंस होते हैं। फर्स्ट हमारा ऑटोगैमी, सेकंड हमारा गेटोगैमी एंड थर्ड होता है हमारा एलोगैमी। तो फर्स्ट के बारे में हम पढ़ेंगे कि ऑटोगैमी कैसा होता है। जो हमारा जो फ्लावर है एक प्लांट में, जब उसके जो पॉलन ग्रेन्स है वो उसके खुद ही के फ्लावर में गिरते हैं, उसके खुद के स्टिग्मा में गिरते हैं बाय इटसेल्फ, उसे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ रही है उस पॉलिनेशन को करवाने की, उसे हम कहते हैं ऑटोगैमी। ऑटोगैमी का मतलब ये है कि हमारा जो एक प्लांट है उसमें बहुत ज़्यादा क्या है, हरा मतलब फ्लावर्स हैं। मतलब आप एग्जांपल लीजिए, कोई कोई सा भी प्लांट ले लीजिए, उसमें क्या है, बहुत ज़्यादा फ्लावर्स प्रेजेंट है। तो हर एक जो फ्लावर है वो अपना पॉलिनेशन अगर वो खुद करवा रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे, ऑटोगैमी कहेंगे।
और हमारा ऑटोगैमी का मतलब होता है सेल्फ मैरिज, मतलब एक जो सिंगल फ्लावर है उसका जो क्या बोलते हैं पॉलन ग्रेन्स है वो खुद के स्टिग्मा में अपने आप जा रहे हैं, तो उसकी क्या हो रही है, सेल्फ मैरिज हो रही है। तो इसका है हमारा पहला प्रोसेस पॉलिनेशन का। पॉलिनेशन का फर्स्ट स्टेप क्या है, ऑटोगैमी। फिर सेकेंड है हमारा गेटोगैमी। इसमें क्या होता है, जब हमारा जो फ्लावर है, अब हम क्या कर रहे हैं, एक प्लांट ले रहे हैं, इसमें दो इस वाले डायग्राम्स को देखिए। अब जैसे इसमें प्लांट ए में आपको तीन फ्लावर्स दिख रहे हैं, ए बी एंड सी, ऐसे मान लेते हैं हम। तो अब हम क्या कर रहे हैं, जो हमारा जो सेकंड फ्लावर है वो क्या कर रहा है, इसके जो पॉलन ग्रेन्स है वो हमारे सेकंड फ्लावर में आ रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, इस सेकंड वाले फ्लावर में क्या करवा रहा है, हमारा फर्टिलाइजेशन करवा रहा है। तो इसे हम कहेंगे गेटोगैमी। मतलब अब हमारा क्या हो रहा है, जो पॉलन ग्रेन है वो एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर में जा रहा है, but in the same plant. Plant क्या है हमारा सेम ही है, बट जो पॉलन ग्रेन्स है वो एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पे जा रहे हैं, तो इसे कहेंगे हम गेटोगैमी। और गेटोगैमी का मतलब होता है नेबरिंग। नेबरिंग मतलब कि हमारा, हम अपने नेबर को अपने पॉलन ग्रेन्स दे रहे हैं कि हाँ भाई उसमें भी क्या हो जाए, फर्टिलाइजेशन हो जाए। अब हम बात करते हैं थर्ड टाइप के पॉलिनेशन की, जिसे हम कहते हैं एलोगैमी। अब एलोगैमी में क्या होता है, जो पॉलन ऑफ अ फ्लावर है ऑफ अनदर प्लांट, मतलब अब हम इसमें क्या ले रहे हैं, अब हम इसमें दो डिफरेंट स्पीशीज़ ले रहे हैं कि एक प्ला-, एक जो प्लांट है उसका जो पॉलन ग्रेन है अब वो दूसरे प्लांट ऑफ अ फ्लावर में जा रहा है। अब इस वाले इस वाले डायग्राम में देखिए फिगर 2.1 में, इसमें हमारा प्लांट ए है, ये दिख रहा है आपको प्लांट ए, एंड सेकंड है हमारा प्लांट बी। अब इससे क्या हो रहा है, जो प्लांट ए है वो अपना पॉलन ग्रेन दे रहा है हमारे प्लांट बी को, तो इसे कहेंगे हम एलोगैमी। एलो का मतलब क्या होता है, अदर। अदर मतलब हम दूसरे वाले प्लांट को अपना क्या दे रहे हैं, पॉलन ग्रेन दे रहे हैं कि जिसकी वजह से उसमें भी क्या हो जाए, हमारा पॉलिनेशन हो जाए, और जिसके कारण आगे जाके क्या हो, फर्टिलाइजेशन हो। और ये जो ट्रांसफेरेंस है इन दोनों के बीच में, ये जो ट्रांसफ़र हो रहा है पॉलन ग्रेन्स का, ये किसके द्वारा होता है, हमारे विंड, हवा के कारण हो सकता है, हमारे इंसेक्ट्स के कारण हो सकता है, या कोई और अदर एजेंट जो इसका जो ट्रांसफ़र करवा रहा है उसके कारण हो सकता है। बट इसे हम क्या कहते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन करते हैं। क्रॉस पॉलिनेशन का मतलब ये है कि हम एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर में अपने पॉलन ग्रेन्स क्या कर रहे हैं, ट्रांसफ़र कर रहे हैं, तो इसे हम बोलेंगे क्रॉस पॉलिनेशन। बाकी जो दो ऊपर थे उसे हम क्या कहते हैं, सिंपल पॉलिनेशन कहेंगे, क्योंकि उसमें कुछ नहीं हो रहा है, उसमें सेम फ्लावर वो अपने आप खुद ही जाके क्या कर रहे हैं, सेल्फ पॉलिनेशन कहेंगे, अपने आप ही अपने आप को पॉलिनेट कर रहे हैं। तो ये है हमारा क्रॉस पॉलिनेशन और दूसरा था हमारा सेल्फ पॉलिनेशन। तो पॉलिनेशन हमारा क्या होता है, एक प्रोसेस होता है जिसमें हम पॉलन ग्रेन्स क्या करते हैं, पॉलन ग्रेन्स को ट्रांसफ़र करते हैं from anther to the stigma. अब पॉलिनेशन क्या होता है, अकर होता है या तो सेम स्पीशीज़ में हो सकता है या डिफरेंट फ्लावर स्पीशीज़ में भी हो सकता है।
अब हम जैसे बात कर रहे हैं, जैसे हमारा ऑर्चर्ड होता है उसमें आपके क्या होते हैं, ट्रीज़ होते हैं, मैंगोज़ के भी ट्रीज़ हो सकते हैं, गुआवा हो सकता है, अमरूद हो सकता है, वहाँ लीची हो सकती है और बहुत सारी अलग वाइल्ड ट्रीज़ हो सकते हैं, जैसे नीम हो गया, जामुन हो गया या शीशम का हो गया। हम क्या करते हैं, उन्हें ग्रो करवाते हैं नेबरहुड में, मतलब आसपास ग्रो करवाते हैं। इससे क्या होता है, जो हमारे जो वेरियस क्रॉप्स हैं जो हमारे ग्रो कर रहे हैं, मतलब से मतलब नेबरिंग एग्रीकल्चर फील्ड्स में, जैसे हो गए वीट, मस्टर्ड्स, हमारे पल्सेस हो गए, वेजिटेबल्स हो गए एंड सो ऑन। तो इससे क्या होता है, जो हमारी जो विंड वहाँ पे ब्लो करती है, ब्लो कर रही है, हवा बह रही है, उससे क्या होता है, जो हमारा जो पॉलन ग्रेन है वो सच प्लांट्स टुगेदर क्या होता है, फ्लावर्स होता है पर्टिकुलर प्लांट्स में receive all kinds of pollen. अब वो क्या करते हैं, उन्हें जितने भी जो फ्लावर्स वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं सबको अलग अलग टाइप का जो होता है पॉलन ग्रेन्स क्या होते हैं रिसीव होते हैं। और इससे ये होता है कि मतलब जब हम ऑर्चर्ड में देखते हैं तो उसमें बहुत टाइप के क्या होते हैं हमारे ट्रीज़ प्रेजेंट होते हैं। तो जब वहाँ पे हवा बहती है तो हर एक फ्लावर को डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के पॉलन्स क्या होते हैं मिलते हैं। सिमिलरली अगर हम बात करते हैं हमारे जैसे इंसेक्ट्स हो गए, जैसे बीज एंड बटरफ्लाइज हो गए, वो क्या होता है उन्हें डिस्क्रिमिनेट नहीं पता चलता है, मतलब प्लांट्स के बीच में डिस्क्रिमिनेट थोड़ी ना कर सकते हैं कि कौन सा प्लांट में कौन सा प्लांट कैसा है। तो क्या करते हैं वो जो नेक्टर जितना भी होता है सब प्लांट से क्या करते हैं ले लेते हैं। जितने प्लांट्स में उन्हें नेक्टर मिलेगा, भाई उन्हें तो सिर्फ नेक्टर से मतलब है, तो जहाँ जहाँ उन्हें नेक्टर मिलता है वो वहाँ वहाँ उन फ्लावर्स में जाते हैं, वहाँ से क्या करते हैं अपना जो नेक्टर है वो ले लेते हैं। इस प्रोसेस में क्या होता है, जो हमारे जो इंसेक्ट्स होते हैं वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो पॉलन्स होते हैं अपने साथ क्या करते हैं कैरी करते हैं अपनी बॉडीज़ पे। तो वो क्या करते हैं, जो स्टिग्मा होता है फ्लावर का, वो क्या बोलते हैं, एक पर्टिकुलर प्लांट एक different pollen of its own species as well of other species. मतलब क्या होता है, जो स्टिग्मा होता है फ्लावर का वो डिफरेंट स्पीशीज़ के भी पॉलन ग्रेन्स अपने पास उसके पास होता है और अपनी स्पीशीज़ का भी होता है। तो बाकी बाकी वाले को तो हटा देता है, पर जो अपनी स्पीशीज़ का जो पॉलन ग्रेन होता है उससे वो क्या करता है अपना आगे जाके फर्टिलाइजेशन प्रोसेस कर लेता है। तो हर जो प्लांट होते हैं हर सबको different different types of pollen grains मिलते हैं, क्योंकि जो इंसेक्ट्स होते हैं या जो हमारी हवा है उसे थोड़ी ना पता है कि वो कौन से पॉलन ग्रेन्स अपने साथ लेके जा रही है हवा में, ऐसा कुछ नहीं होता। बस वो क्या होता है हर प्लांट्स को क्या होता है डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्या होता है पॉलन्स मिलते हैं, और जो उनकी अपनी खुद की स्पीशीज़ होती है वो उसके साथ क्या होता है जर्मिनेट आगे जाके अपना फर्टिलाइजेशन प्रोसेस कर लेते हैं जब उन्हें अपने सिमिलर स्पीशीज़ मिल जाती है। तो नेचर ने ऐसा डिज़ाइन किया है कि जो पॉलन है same species of plant will survive and grow further. जो सेम स्पीशीज़ ऑफ प्लांट है वही सर्वाइव करेगी जो एक स्पीशीज़ है, और वही ग्रो फर्दर करेगी for the process of reproduction, and the rest of the types of pollen will fail to germinate and perish. मतलब जो उसके उसका जो स्पीशीज़ का जो उसे पॉलन मिलेगा वो तभी जाके जर्मिनेट होगा और आगे जाके रिप्रोडक्शन प्रोसेस करेगा। बट अगर उसे अपने अपने स्पीशीज़ का पॉलन ग्रेन नहीं मिलता है तो वो आगे जाके रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता। तो हमारा नेचर ने ऐसे एडजस्ट किया है, हर एक फ्लावर को different type of pollen grains मिलते हैं, बट वो अपनी ही स्पीशीज़ के साथ ही आगे जाके क्या बोलते हैं अपना रिप्रोडक्शन का प्रोसेस कर सकता है। अब हम बात करते हैं काइंड्स ऑफ पॉलिनेशन की। अब मैंने आपको ऊपर बताया था दो टाइप के पॉलिनेशन होते हैं, एक होता है हमारा सेल्फ पॉलिनेशन एंड दूसरा होता है हमारा क्रॉस पॉलिनेशन। सेल्फ पॉलिनेशन में तो ये होता है कि जो ट्रांसफ़र होता है पॉलन का anther to the stigma of the same flower, मतलब सेम ही फ्लावर में हो रहा है। जो स्टिग्मा है, जो एंथर है, जो मतलब हमारे जो पॉलन ग्रेन्स है वो स्टिग्मा पे जा स्टिग्मा पे जा रहे हैं सेम फ्लावर में, तो उसे हम कहेंगे अपना सेल्फ पॉलिनेशन ऑटोगैमी। और दूसरा ये हो सकता है कि हम क्या कर रहे हैं, stigma of the another flower of the same plant, या तो हम क्या बोलते हैं अनदर फ्लावर ले रहे हैं उसी प्लांट का, तो उसे क्या कहेंगे हम गैटोगैमी। तो बेसिकली जो दोनों प्रोसेस होते हैं ऑटोगैमी या गैटोगैमी, ये क्या है हमारे सेल्फ पॉलिनेशन है, क्योंकि ये क्या कर रहे हैं खुद को सेल्फ पॉलिनेट कर रहे हैं। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ, देखो देखो ये सेम फ्लावर है, इसका इसमें क्या हो रहा है, जो पॉलन ग्रेन्स है, जो हमारे जो पॉलन ग्रेन्स हैं वो अगर सेम उसको क्या बोलते हैं स्टिग्मा पे जा रहे हैं, तो अब इसे क्या कहेंगे ऑटोगैमी, ठीक है। और यही जो पॉलन ग्रेन्स है वही सेम फ्लावर में क्या बोलते हैं सेम फ्लावर है, सेम फ्लावर में जा रहा है। ये तो सेम फ्लावर की बात कर रहे हैं, और अगर हम यहाँ पे लेंगे डिफरेंट फ्लावर की अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे हम क्या लिख रहे हैं डिफरेंट फ्लावर, तो डिफरेंट फ्लावर में होगा पॉलन ग्रेन्स एक ही फ्लावर के डिफरेंट फ्लावर में जा रहा है उसी सेम स्पीशीज़ के, तो उसे हम क्या कहेंगे गैटोगैमी कहेंगे। POLLINATION between the flowers of the same plant is considered as self-pollination on account of the common genetic characters. Self-pollination इसलिए भी कहते हैं क्योंकि जो इनके जेनेटिक्स कैरेक्टर्स होते हैं वो सबके सब क्या होते हैं सेम होते हैं, उनके जो फीचर्स होते हैं और जो उनके जो क्वालिटीज़ होती हैं वो सेम फ्लावर अपने ही qualities and features of any one plant are the same in the different flowers borne on it. मतलब जो फीचर्स होते हैं वो सबके सब क्या होते हैं सभी फ्लावर्स के क्या होते हैं सेम होते हैं। कुछ रेयर केसेस में बात करते हैं, जैसे हमारा एक फ्लावर होता है pansy, some flowers growing close to the ground level, मतलब वो ग्राउंड लेवल के बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं, मतलब ज़मीन के से थोड़े से ही ऊपर होते हैं, और उनके जो फ्लावर्स होते हैं वो कभी भी ओपन नहीं होते हैं, मतलब जो फ्लावर है वो कभी ओपन नहीं होगा। तो उसमें क्या होता है हमेशा ही क्या होता है सेल्फ पॉलिनेशन होगा। जो पैंसी जो फ्लावर्स होते हैं उनमें क्या होता है हमेशा से सेल्फ पॉलिनेशन होता है।
और इसे क्लिस्टोगैमी कहते हैं। क्लिस्टोगैमी का मतलब होता है वो फ्लावर्स कभी भी ओपन नहीं होते। तो उसमें ऐसा होता है जो हमारे जो एंथर्स और स्टिग्मा होते हैं वो एक दूसरे के बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं और वो दोनों के दोनों एक ही टाइम पे मैच्योर होते हैं। तो जब वो एक एक ही टाइम पे मैच्योर होते हैं, इसका मतलब ये कि उनमें जो रिप्रोडक्शन है वो आराम से हो सकता है। तो उसमें उस फ्लावर में क्या होगा, हमेशा से क्या होगा, सेल्फ पॉलिनेशन क्या होता है, अश्योर्ड होता है। तो पेंसी एक ऐसा फ्लावर है जिसमें सेल्फ पॉलिनेशन हमेशा होगा, बिकॉज वो कौन से फ्लावर, उस कैसे फ्लावर्स होते हैं उसमें, क्लेस्टोगैमी, मतलब उनके जो फ्लावर्स होते हैं वो क्या होते हैं, हमेशा क्लोज रहते हैं। अब हम बात करते हैं कि सेल्फ सेल्फ पॉलिनेशन किस में अकर होता है। सेल्फ पॉलिनेशन अकर होता है हमारे बायसेक्सुअल फ्लावर में। अब मैंने आपको पिछले चैप्टर में पढ़ाया था जब हमने फ्लावर पढ़ा था, बायसेक्सुअल का मतलब ये है कि उसमें हमारा मेल पार्ट भी है और हमारा फीमेल पार्ट भी है। तो सेल्फ पॉलिनेशन किस में होता है, जिसमें जिस फ्लावर में दोनों पार्ट्स होते हैं, मेल भी प्रेजेंट होता है और फीमेल भी प्रेजेंट होता है। और इट कैन अकर ऑन, ये उसमें भी अकर हो सकता है जिसमें हमारे यूनिसेक्सुअल फ्लावर है, जिसमें यह हो सकता है जो हमारे जो बोथ मेल है और फीमेल फ्लावर है वो एक ही प्लांट में अकर होते हैं। क्योंकि मैंने आपको बताया था क्योंकि बायोसेक्सुअल में तो ये होता है कि हमारे दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट एक ही साथ होते हैं, बट कुछ प्लांट्स ऐसे भी होते हैं जो यूनिसेक्सुअल होते हैं, तो उनमें क्या होता है एक पार्ट इसमें प्रेजेंट होता है, क्या बोलते हैं, जैसे मेल पार्ट प्रेजेंट हो गया और फीमेल पार्ट किसी और पार्ट में, मतलब किसी और फ्लावर में प्रेजेंट होता है। तो ऐसे भी हमारे प्लांट्स प्रेजेंट होते हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, यूनिसेक्सुअल कहते हैं। तो अगर आगे अगर हमें इंश्योर करना है कि उस प्लांट में सेल्फ पॉलिनेशन हो, तो उसके लिए सबसे पहली कंडीशन ये होनी चाहिए कि जो हमारे जो एंथर्स है और हमारे स्टिग्मा है सेम फ्लावर के, वो एक ही टाइम पे क्या होने चाहिए, मैच्योर होने चाहिए। अगर वो दोनों के दोनों एक टाइम पे मैच्योर होंगे तो उनका जो सेल्फ पॉलिनेशन है वो आराम से हो सकता है। और if the flowers are unisexual, अगर हमारे फ्लावर्स जो हैं वो यूनिसेक्सुअल हैं तो वो भी क्या बोलते हैं, अगर जो उनके जो पार्ट्स हैं फीमेल और मेल पार्ट्स अगर डिफरेंट उसमें बॉर्न हो रखे हैं तो दोनों के दोनों को एक टाइम पे मैच्योर होना ज़रूरी है। अगर दोनों सिमिलर टाइम पे मैच्योर हो रहे हैं तभी जाके उन पे क्या हो सकता है, हमारा सेल्फ पॉलिनेशन आराम से हो सकता है। अब हम बात करेंगे एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज कि सेल्फ पॉलिनेशन के क्या एडवांटेज हैं और क्या डिसएडवांटेज है। तो एडवांटेजेस क्या होते हैं कि सबसे पहला तो ये है कि बायोसेक्सुअल फ्लावर में क्या होता है, जो मैच्योर होते हैं हमारे जो स्टेमेन्स एंड जो कार्पल्स होते हैं वो दोनों एक ही टाइम पे मैच्योर होते हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमारा जो सेल्फ पॉलिनेशन है वो बहुत सारे आराम से हो सकता है। दूसरा क्या है, जो उनके जो करेक्टर्स होते हैं पेरेंटल करेक्टर्स, वो क्या होते हैं, प्रिजर्व्ड रहते हैं। प्रिजर्व मतलब जब भी फर्टिलाइजेशन होगा तो जो प्लांट होगा वो सेम ही अपने कैसे होता है, सेम प्लांट के तरह ही होता है। तो जो करेक्टर्स होते हैं वो क्या होते हैं, प्रिजर्व रहते हैं, एक जैसे ही रहते हैं।
दूसरा क्या होता है, इसमें हमारा जो होता है पॉलन ग्रेन का कोई वेस्टेज नहीं होता, क्योंकि एकदम से रिप्रोड्यूस हो जाता है, मतलब आराम से थोड़े ही पॉलन ग्रेन्स चाहिए होते हैं और हमें ज़्यादा क्वांटिटी में पॉलन ग्रेन्स बनाने की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो जिसमें जो पॉलन ग्रेन्स होती हैं उसका कोई वेस्टेज नहीं होता है हमारे सेल्फ पॉलिनेशन में। चौथा ये है कि हमारे फ्लावर्स को ज़्यादा लार्ज और शोई नहीं होना, लार्ज और शोई मतलब ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखने की वो ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं जो फ्लावर जिसमें हमारा सेल्फ पॉलिनेशन होता है। और इसमें जो फ्लावर्स को सेंट और नेक्टर बनाने की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि उन्हें पॉलिनेशन के लिए इंसेक्ट्स की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, खुद सेल्फ पॉलिनेट हो रहे हैं तो उन्हें ज़्यादा नेक्टर और सेंट की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये हमारे क्या हो गए, एडवांटेज हो गए। और जितने भी ये जो एडवांटेज है ये हमारा great economic part of a plant है, क्योंकि जो न्यूट्रिशनल मटेरियल होता है वो हमारा क्या बोलते हैं, जो इनकी प्रोडक्शन में यूज़ होता है, क्या बोलते हैं हमारे pollen, nectar, scent and large petals, वो सबका सब क्या होता है बच जाता है। तो हमारे जो प्लांट न्यूट्रिशन में वो जो प्रोडक्ट होते हैं वो क्या होते हैं, उनके काम आ जाते हैं। अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेज ऑफ सेल्फ पॉलिनेशन। अगर हमें क्या बोलते हैं, अगर self pollination generation after generation होता रहा, हमेशा सेल्फ पॉलिनेशन होता रहा, तो इससे क्या होता है, जो वैरायटी होती है स्पीशीज़ में उसमें क्या हो जाता है, वीकनिंग आ जाती है, क्योंकि जो सीड्स प्रोड्यूस होने लग जाते हैं वो क्या होता है, बहुत ज़्यादा पुअर क्वालिटी के होते हैं और इससे क्या होता है, जो हमारे जो ऑफस्प्रिंग्स होते हैं वो भी अच्छे से नहीं बन पाते। तो ज़्यादा सेल्फ पॉलिनेशन भी सही नहीं है, अगर हमेशा से ही सेल्फ पॉलिनेशन होता रहेगा तो वैरायटी में क्या हो जाएगी, ख़राबी आ जाएगी एक टाइम जान, एक टाइम आने के बाद। उसके बाद क्या होता है, वीक और defective characters of the variety और ब्रीड कैन नॉट बी एलिमिनेटेड। मतलब अगर कोई जो एक करेक्टर है, जो कोई भी फ्लावर में एक ऐसा करेक्टर्स है जो बहुत ज़्यादा वीक है, बट अब क्या हो रहा है, सेल्फ पॉलिनेशन होता रह रहा है, तो करेक्टर्स क्या हो रहे हैं, वही सेम प्रोड्यूस होते जा रहे हैं जनरेशन आफ्टर जनरेशन। तो अब क्या है, वो जो वीक वाला करेक्टर है वो जनरेशन आफ्टर जनरेशन क्या हो रहा है, कैरी होता जा रहा है। अब उसे हम क्या नहीं कर सकते, एलिमिनेट नहीं कर सकते, हम उसे हटा नहीं सकते। तो ये क्या है, हमारे डिसएडवांटेज हैं। तीसरा क्या है, इसमें क्या होती है, हमारी कोई नई वैरायटी नहीं बनती। सेल्फ पॉलिनेशन का मतलब ये जो हमारे जो पेरेंटल कैरेक्टर्स हैं वो एक जैसे ही रहेंगे, मतलब जो हमें कोई नई वैरायटी नहीं मिलती है। और जो जेनेटिक ट्रेट्स हैं हर एक जो प्लांट में वो क्या है, वो ना चेंज हो रहा है, उसमें कोई इंटरमिक्सिंग नहीं हो रही है। अगर, अगर डिफरेंट फ्लावर के साथ अगर हम करें तो अगर उसमें इंटरमिक्सिंग होगी तो क्या होगी, हमारी न्यू वैरायटी फॉर्म्ड होगी। बट इसमें कोई ऐसा कुछ होता नहीं है, क्योंकि सेल्फ पॉलिनेट अपने आप ही वो पॉलिनेशन करवा रहे हैं, तो हमारी कोई नेक्स्ट जनरेशन में कुछ भी वैरायटी फॉर्म नहीं होती है। और इससे क्या होता है, हमारे कोई चांसेस नहीं।
पहला तो ये होगा कि अगर इंसेक्ट्स पॉलिनेट कर रहे हैं तो जो फ्लावर्स होंगे वो हमारे लार्ज होंगे, लार्ज होने चाहिए और ब्राइटली कलर्ड होने चाहिए। लार्ज होंगे और ब्राइटली कलर्ड होंगे तभी जाके वो क्या कर पाएंगे, जो हमारे इंसेक्ट्स हैं उन्हें अट्रैक्ट आराम से कर पाएंगे। तीसरा पॉइंट ये है कि उन्हें क्या बोलते हैं, सेंट होना चाहिए, एमिट सेंट। अगर सेंट एमिट करेंगे तो जो इंसेक्ट्स हैं उस पर आराम से खींचे चले जाएंगे। दूसरा क्या होना चाहिए, चौथा पॉइंट ये है कि वो नेक्टर प्रोड्यूस करना चाहिए। अगर नेक्टर प्रोड्यूस करेंगे तो इंसेक्ट्स का फूड है तो इंसेक्ट्स उनके पास आराम से जाएंगे। और जो हमारे जो पॉलन ग्रेन्स होने चाहिए वो स्टिकी और स्पाइनी होने चाहिए। अगर वो स्टिकी और स्पाइनी होंगे तो वो उन इंसेक्ट्स की बॉडीज़ में आराम से क्या हो जाएंगे, अटैच्ड हो जा अटैच और चिपक जाएंगे और आसानी से जो इंसेक्ट्स है वो दूसरे पार्ट्स ऑफ अ प्लांट प्लांट में उसे क्या कर सकता है, लेके जा सकता है। तो हमारा जो क्रॉस पॉलिनेशन है वो आराम से, इंसेक्ट्स पॉलिनेशन आराम से हो सकता है। और जो स्टिग्मा है वो स्टिकी होता है, does not generally bang out from the flower. तो स्टिग्मा क्या होगा, इंसेक्ट्स पॉलिनेशन में क्या सा होगा, स्टिकी सा होगा। तो अगर इंसेक्ट्स पॉलिनेशन होगा तो ये जो करेक्टरिस्टिक्स हैं ये होने चाहिए उसमें।
सातवां पॉइंट ये जो हमारा जो फ्लावर होगा वो क्लस्टर्स में फॉर्म होगा to make them specially in the cases where individual flowers are small. जैसे हमारे हम बात करते हैं डहलिया की, डहलिया में क्या होता है, जो फ्लावर्स होते हैं वो कैसे होते हैं, क्लस्टर्स के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। तो अगर इंसेक्ट्स को पॉलिनेशन करवाना है तो उसके लिए सबसे बता दिया मैंने, नेक्टर प्रोड्यूस होना चाहिए, सेंट होनी चाहिए और फ्लावर्स क्या होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा ब्राइटली कलर होनी चाहिए, जिसकी वजह से जो इंसेक्ट्स हैं उन्हें क्या कर सकें, अट्रैक्ट कर सकें। तो अट्रैक्ट अट्रैक्शन अगर अट्रैक्ट करना होगा तो फ्लावर्स को क्या होना चाहिए, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखना चाहिए, तभी जाके जो हमारे इंसेक्ट्स है वो उसे क्या करेंगे, आराम से इंसेक्ट्स पॉलिनेटेड होंगे। अब हम बात करते हैं विंड पॉलिनेशन की। अगर विंड पॉलिनेटेड होंगे तो उनके लिए क्या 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 कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए। और विंड पॉलिनेटिंग हो हम क्या कहते हैं, एनोमोफिलस कहते हैं। जो हमारे जो फ्लावर्स होंगे वो स्मॉल होंगे। अगर विंड को पॉलिनेशन करवाना है तो फ्लावर्स स्मॉल होंगे। दूसरी बात, वो ब्राइटली कलर्ड नहीं होते, वो कैसे होते हैं, डल ग्रीन टाइप का कलर होता है उनका। ती, तीसरा पॉइंट ये है कि वो सेंट और नेक्टर नहीं प्रोड्यूस करते हैं, क्योंकि भाई विंड उन्हें लेके जा रही है तो उन्हें सेंट वेक्टर की प्रोड्यूस करने की ज़रूरत नहीं है, ब्राइटली कलर्ड होने की ज़रूरत नहीं है। और फ्लावर्स छोटे होने चाहिए कि आराम से हवा में क्या हो सके, जो पॉलन ग्रेन्स है वो क्या हो सके, आराम से बह सके। जो हमारे जो स्टेमन होने चाहिए वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग होने चाहिए। अगर वो लॉन्ग होंगे और फ्लावर के बाहर होंगे तो आराम से जो हमारी हवा है उन्हें आराम से अपने साथ क्या कर सकती है, कैरी कर सकती है, आराम से ले जा सकती है। और जो हमारे जो एंथर्स होने चाहिए वो क्या होने चाहिए, लार्ज होने चाहिए, लूजली अटैच्ड होने चाहिए फिलामेंट से। जो जैसी अगर विंड आए वैसी जो हमारे जो पॉलन ग्रेन्स है वो आराम से क्या हो जाए, विंड के साथ बह जाए। और हमारे जो इसमें क्या होता है, हमारे जो पॉलन ग्रेन्स होने चाहिए वो बहुत ज़्यादा लार्ज क्वांटिटीज़ में बनाना पड़ता है फ्लावर को, क्योंकि अब हमारा क्या विंड के थ्रू जा रहे हैं तो जितनी लार्ज क्वांटिटी में होंगे आराम से उतनी ज़्यादा लार्ज क्वांटिटी में वो क्या होंगे, कैरी होंगे विंड में हमारे। सेवन पॉइंट ये जो हमारे जो पॉलन ग्रेन्स होने चाहिए वो क्या होने चाहिए, बहुत ज़्यादा हल्के होने चाहिए, ड्राई होने चाहिए और स्मूथ होने चाहिए। अगर हल्के, ड्राई और स्मूथ होंगे तो आराम से क्या हो सकते हैं, वो कैरी हो सकते हैं हमारे विंड में। और जो स्टिग्मा होना चाहिए वो फेदरी और हैंग आउट होना चाहिए फ्लावर्स के लिए to trap the pollen grains. अगर विंड से पॉलिनेटेड होने चाहिए प्लांट्स ऑफ अ प्लांट को, तो अब हमारा क्या होना चाहिए, तो दूसरा पार्ट भी होगा वो भी कैसा होना चाहिए, उसका जो स्टिग्मा होना चाहिए वो बाहर होना चाहिए। अगर उसका स्टिग्मा बाहर होगा तो हमारे जो पॉलन ग्रेन्स आ रहे हैं हवा में उड़ के, तो हमारा जो स्टिग्मा है वो आराम से क्या कर सके, उन्हें कैच कर सके। अब जैसे मैं हमने इंसेक्ट्स वाले उसमें पढ़ा था तो उसमें जो स्टिग्मा था वो कैसा था, स्टिकी सा था। स्टिकर सा इसलिए था क्योंकि अगर इंसेक्ट्स उनको पॉलन ग्रेन्स लेके आएंगे तो स्टिकी होंगे, तो आराम से क्या कर सकता है, उसे अपने साथ स्टिकी स्टिकी एक दूसरे से क्या हो जाएंगे, अटैच हो जाएंगे। तो हम अगर हम बात करते हैं इंसेक्ट्स में तो उसमें स्टिकी होता है और उसमें क्या होना चाहिए, जो हमारा जो स्टिग्मा होना चाहिए वो थोड़ा बाहर के तरफ होना चाहिए, फ्लावर के बाहर होना चाहिए, क्योंकि अगर हवा में हमारे जो पॉलन ग्रेन्स आएंगे विंड पॉलिनेटेड, तो हम क्या कर सकते हैं, स्टिग्मा से उसे कैच कर सकता है आराम से और पॉलिनेशन कर सकता है। तो ये क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए हमारे विंड पॉलिनेटिंग के।
अब हम बात करते हैं वाटर पॉलिनेटिंग के, हाइड्रोफिलस। हाइड्रो मतलब वाटर एफिनिटी। अब ये हमारे फ्लावर्स किस में पाए जाते हैं, जो हमारे कैसे होते हैं, एक्वेटिक होते हैं। अब जो एक्वेटिक है, जो पानी के अंदर पाए जाएंगे, उन्हीं में क्या होता है, हमारा वाटर पॉलिनेटिंग प्रोसेस होता है। तो हमारा जो पहला पॉइंट तो ये, जो हमारे जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा लार्ज नंबर में प्रोड्यूस होते हैं। तो हमारे जो पॉलन ग्रेन्स होंगे उसमें इसका प्रोडक्शन क्या होगा, बहुत ज़्यादा लार्ज होगा। कुछ कुछ प्लांट्स में ऐसा होता है जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं उनकी जो क्या होती है स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है वो इक्वल होती है वाटर के। सो जो अगर उनकी जो ग्रेविटी है वो वाटर के इक्वल है तो इसके कारण क्या है, जो पॉलन ग्रेन्स है वो क्या होते हैं हमारे वाटर में क्या होता है, सरफेस में क्या होता है, फ्लो करते रहते हैं। तो अगर वो सरफेस में फ्लो कर रहे हैं हमारे पॉलन ग्रेन्स तो आराम से कोई भी अगर स्टिग्मा किसी का बाहर होगा तो उसमें अटैच्ड होकर क्या कर सकते हैं, वो पॉलिनेशन कर सकते हैं। और कुछ केसेस में क्या होता है, जो हमारे जो मेल फ्लावर्स होते हैं वो क्या होता है हमारे सरफेस पे फ्लोट करते रहते हैं जब तक वो हमारे जो फीमेल प्लांट्स हैं उनसे नहीं मिल पाते। जैसे हमारा एग्जांपल है वेलेस्नेरिया, इसमें क्या होता है जो हमारे जो मेल फ्लावर्स हैं वो फ्लोट कर रहे हैं सरफेस ऑफ द वाटर में जब तक उन्हें फीमेल फ्लावर्स नहीं मिल पाते। जैसे फीमेल फ्लावर्स मिल जाते हैं तो उसमें क्या होता है, उनका प्रोसेस हो जाता है पॉलिनेशन का। अब हम बात, जैसे आपको यहाँ पे दिखाती हूँ मैं, ये जो फिगर 5.2 दिख रहा है जिसमें इसमें वेलेस्नेरिया दिख रहा है, इसमें क्या ये फीमेल पार्ट है हमारा और ये हमारा मेल पार्ट है। तो इसमें आपने देखा होगा जो मेल फ्लावर्स हैं वो हमारे नीचे की तरफ है और ये तो ये क्या हो रहे हैं हमारे मेल फ्लावर्स के ऊपर हैं। तो इसमें क्या हमारे जो पोलन ग्रेन्स हैं और ये हमारा क्या फीमेल फ्लावर्स ऊपर की तरफ है हमारे सरफेस पे। तो ये दोनों क्या सरफेस में है, तो ये इसके साथ कॉन्टैक्ट बनाएगा और तब हमारा क्या होगा, पॉलिनेशन जो है वो प्रोसेस हो रहा है। तो ये ऐसा ऐसा होता है हमारा कि इसमें हमारा शो दिखा रहा है कि हमारा जो फ्लोटिंग मेल फ्लावर्स को शो कर रहा है। तो इसे हम क्या कहेंगे, हमारा वाटर पॉलिनेटिंग। अब हम बात करते हैं कि कुछ कुछ जो फ्लावर्स होते हैं वो हमारे बर्ड्स के साथ भी क्या होते हैं, पॉलिनेटेड हो जाते हैं। उसमें हम कहेंगे ऑर्निथोफिली। ऑर्निथो मतलब होता है हमारा बर्ड। तो जैसे एग्जांपल हो गया हमें बिगोनिया हो गया, कैना हो गया, तो ये किससे होते हैं, ये हमारे किससे पॉलिनेट होते हैं, हमारे बर्ड्स से। अब हम बात करें एल्फोफिली। एल्फो एल्फोफिली का मतलब ये है कि जो हमारा जो पॉलिनेशन हो रहा है किससे अफेक्टेड होता है, हमारे एलिफेंट से। तो जैसे एल्फोफिली हमारा सबसे ज़्यादा फाउंड किया जाता है रेफेल्सिया में, और रेफेल्सिया आपको पता होगा कि हमारा सबसे बिगेस्ट फ्लावर है, बहुत बड़ा फ्लावर होता है ये। Whose flowers are very large are found at the ground level, मतलब ये ग्राउंड में हमारा खिलता है। जैसे मैंने पैंसी के बारे में बात किया था वो भी हमारा क्या होता है, ग्राउंड में होता है। तो इसमें भी ये जो सबसे बिगेस्ट फ्लावर की हम बात कर रहे हैं ये ग्राउंड में हमारा खिलता है। और इसमें क्या होता है, जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो अटैच होते हैं हमारे एलिफेंट्स के फीट से और ये कैरी हो जाते हैं हमारे दूसरे रेफल्सिया के फ्लावर में, तब जाके इसमें क्या होता है हमारा पॉलिनेशन होता है। तो इसे हम क्या कहेंगे, एल्फोफिली। एल्फोफिली मतलब हमारा पॉलिनेशन किससे हो रहा है, हमारे एलिफेंट से हो रहा है।
अब हम बात करते हैं आर्टिफिशियल पॉलिनेशन की। अब आर्टिफिशियली पॉलिनेशन मतलब कि अब हम, अब जो मैन है वो खुद ट्रांसफ़र कर रहा है हमारे पॉलन को स्टिग्मा से, तो इसे हम कहेंगे आर्टिफिशियल पॉलिनेशन कहेंगे। अब हम बात करते हैं एक एशियन सिविलाइजेशन ऑफ बेबीलोनिया। इसमें क्या होता था कि कॉमन प्रैक्टिस थी, लोग वहाँ के क्या करते थे, जो मेल फ्लावर्स थे वो स्प्रिंकल करते थे फीमेल फ्लावर्स पे। तो ऐसे में उन्हें ये नहीं, उन्हें ये नहीं पता था, सेक्सुअलिटी के बारे में नहीं पता था कि जो फ्लावर्स होते हैं उनमें भी मेल और फीमेल पार्ट्स होते हैं, उन्हें ऐसा कुछ नहीं कर, करा जाता था। बस उस एशियन सिविलाइजेशन में ऐसा किया जाता था कि मेल फ्लावर को स्प्रिंकल कर रहे हैं फीमेल फ्लावर में। तो अब मैं आपको बताती हूँ आर्टिफिशियल का मतलब है जिसमें हम मैन या वुमेन जो भी है हम उसमें पॉलिनेशन करवा रहे हैं, हम उसकी हेल्प कर रहे हैं पॉलिनेशन में, तो इसे हम क्या कहेंगे, आर्टिफिशियली पॉलिनेशन कहेंगे। अब मॉडर्न टाइम्स में क्या कहते हैं आर्टिफिशियल पॉलिनेशन को, अब हम क्या कहते हैं, आर्टिफिशियल क्रॉसिंग कहते हैं। ये हमारी एक प्रैक्टिस है जो अडॉप्ट की है हम प्लांट ब्रीडर्स ने और साइंटिस्ट ने, हम इन्होंने अडॉप्ट किए कि हम इससे क्या कर सकें, न्यू वेराइटीज़ बना सकें। तो हम क्या करते हैं, जो हमारे जो एंथर्स होते हैं यंग फ्लावर्स के, उसे हम हटा देते हैं। उसे हम क्या कहते हैं, उस प्रोसेस को जब हम एंथर्स हटाते हैं यंग फ्लावर्स के, उसे हम कहते हैं इमेस्कुलेशन। हम क्या करें, एंथर्स को रिमूव कर रहे हैं और उन फ्लावर्स को किससे कवर कर देते हैं हम, प्लास्टिक बैग से। अब हम लेटर क्या करते हैं, हम they pollinate such flower with the pollen grains from the plants of the desired variety. मतलब हमने ऐसा किया, हमने उसे एंथर हटा दिए, मतलब उसके पॉलन ग्रेन्स उससे हटा दिए। अब हम क्या करते हैं, उसे बैग में रब कर देते हैं, बांध देते हैं। कुछ टाइम बाद हम क्या करते हैं, अब हम पॉलिनेशन करवाते हैं, जो डिज़ायर्ड वैरायटी, कोई अच्छी वैरायटी है उसके साथ उसका पॉलिनेशन करवाते हैं, जिससे जो हमारा प्लांट है उसमें अलग अलग वेराइटीज़ और करेक्टरिस्टिक्स आए। तो हम ऐसा करते हैं, तो उस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, आर्टिफिशियल पॉलिनेशन कहेंगे। अब तुम्हें इसमें डिफरेंसेस दे रखा है between wind and insects pollinating flowers के बीच में। विंड का मैंने आपको बताया था, विंड होंगे, विंड के अगर होंगे तो जो फ्लावर्स होते हैं वो पहली बात यूनिसेक्सुअल होते हैं, मतलब मेल या फीमेल प्लांट ही प्रेजेंट होगा, डल कलर्ड होते हैं, उनमें सेंट और नेक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दूसरा पॉइंट ये जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा लार्ज नंबर में प्रोड्यूस होते हैं, तो इसकी वजह से क्या होता है, कुछ कुछ पॉलन ग्रेन्स तो किस में चले जाते हैं, वेस्ट में चले जाते हैं। तीसरा पॉइंट ये जो हमारे जो पॉलन ग्रेन्स है वो बहुत ज़्यादा क्या होता है, स्मॉल होते हैं, छोटे होते हैं और बहुत ज़्यादा स्मूथ होते हैं कि वो आराम से क्या होते हैं, हमारी जो विंड है उसे कैरी कर सकती है। चौथा पॉइंट ये जो स्टिग्मा होता है वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग होता है और फेदरी होता है, स्टिकी होता है। वो ऐसा इसलिए होता है कि आराम से जो पॉलन ग्रेन्स है वो उस पर अटैच्ड हो जाएँ। फिफ्थ पॉइंट ये जो हमारा स्टेमन है वो भी लॉन्ग और प्रोट्रूड होगा अबव पेटल्स, पेटल्स के ऊपर हमारा प्रेजेंट होता है हमारा स्टेमन्स। तो एग्जाम्पल है जैसे हमारा मेज़ हो गया, ग्रास हो गई, हमारे चावल हो गए, हमारे वीट हो गई, इसमें क्या प्रेजेंट होता है हमारे, ये हमारे विंड पॉलिनेटिंग फ्लावर्स हैं। जैसे हमने धान देखी होगी उसमें भी क्या होता है, ये सब विंड पॉलिनेटिंग है क्योंकि हवा के कारण उसमें क्या होता है हमारा पॉलिनेशन होता है।
अब जो इंसेक्ट्स पॉलिनेटिंग फ्लावर्स की बात कर रहे हैं तो इसमें फ्लावर्स करने चाहिए पहले तो बहुत ज़्यादा ब्राइटली कलर्ड होने चाहिए, सेंटेड होने चाहिए और क्या होना चाहिए, नेक्टर उन्हें सिक्रीट करना आना चाहिए। दूसरा क्या होना चाहिए, इसमें जो पॉलन्स होते हैं वो कम क्वांटिटी में बनते हैं और ज़्यादा हमारा जो पॉलन ग्रेन्स है उनका वेस्टेज भी नहीं होता है। तीसरा पॉइंट ये जो हमारे जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो थोड़े बड़े होते हैं, स्टिकी होते हैं, जिससे वो आराम से इंसेक्ट्स की बॉडी में क्या हो जाए, चिपक जाए। फोर्थ ये क्या होता है, जो स्टिग्मा होता है वो हमारे बहुत ज़्यादा डीप में प्रेजेंट होता है हमारे फ्लावर के अंदर और बहुत ज़्यादा क्या होता है, स्मॉल होता है। और जो हमारे जो स्टेमन्स होते हैं वो क्या होता है, हमारे क्या होता है, within the corolla tube present हो सकता है। एग्जाम्पल जैसे हमारा China rose, salvia and pea and sunflower, ये हमारे एग्जाम्पल हैं। क्योंकि इंसेक्ट्स में क्या होता है, हमारे इंसेक्ट्स कैरी करते हैं तो इंसेक्ट्स को जो हमारा जो जैसे इसमें बताया जो स्टिग्मा होता है बहुत ज़्यादा अंदर होता है, क्योंकि जो हमारे जो इंसेक्ट्स होते हैं वो अंदर तक जाते हैं क्योंकि उन्हें नेक्टर चाहिए होता है, तो नेक्टर नीचे सिक्रीट होता है स्टिग्मा के नीचे, तो जब वो जाते हैं तो आराम से क्या होता है, वो डीप क्या बोलते हैं, डीप इन द फ्लावर जाता है, आराम से उसमें क्या होता है, क्रॉस पॉलिनेशन हो जाता है। तो ये हमारा क्या इंसेक्ट्स और विंड के बीच में डिफरेंसेस हैं। अब हमारे कुछ और एग्जाम्पल दे रखे हैं पॉलिनेशन के कि कैसे होते हैं। जैसे इसमें बता रखा है इंसेक्ट्स पॉलिनेटिंग स्वीट पी। अब हमने एग्जांपल दे रखा है कि इंसेक्ट्स क्या कर रहे हैं, स्वीट पी में पॉलिनेशन कर रहे हैं, तो कैसा होगा उस प्रोसेस को अब हम देखते हैं। अब जैसे इसमें स्वीट पी है, ये हमारा होल फ्लावर है। पहले इस फ्लावर का स्ट्रक्चर आराम से देख लीजिए आप। जैसे हमारा ये है होल फ्लावर है, तो इसमें तीन टाइप के जो है हमारे पेटल्स प्रेजेंट होते हैं। जैसे हमारा होल फ्लावर है, फिर हमारा प्रेजेंट होता है स्टैंडर्ड पेटल बी, फिर हमारा प्रेजेंट होता है सी विंग पेटल एंड फिर हमारा प्रेजेंट होता है नील पेटल। तो ये क्या होता है, ऐसे अरेंज्ड होता है। पहले हमारे स्टैंडर्ड पेटल्स होते हैं, फिर हमारे विंग पेटल्स होते हैं, फिर हमारे नील पेटल्स होते हैं। उसके नीचे आपको ये जो floral sweets sweet sweet pea का पूरा फ्लोरल स्ट्रक्चर बता रहा है। फिर हमारे जो सेपल्स हैं, ऐसे सेपल्स हैं, हमारे जो स्टेमन्स होते हैं वो कैसे होते हैं, फ्री होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि इसमें क्या होता है, हमारा ग्रुप है, तो इसमें जो एक फ्लावर जब स्ट्रक्चर में हमने पढ़ा था तो इसमें क्या है, नाइन जो है वो एक साथ अटैच्ड है हमारे स्टेमन्स, और हमारा एक वाला क्या है अलग है, फ्री स्टेमन एक अलग है, बाकी नाइन के नाइन अटैच्ड है। तो एग्जाम्पल था मैंने बताया था स्वीट पी में होता है ऐसा। तो क्या बोलते हैं, इसमें हमारा स्टाइल प्रेजेंट है और ये हमारा क्या है, स्टाइल है, ये हमारा स्टिग्मा है और ये हमारे स्टेमन्स है, ठीक है। तो ये फ्लोरल स्ट्रक्चर है। अब हम बताती हूँ तो जैसे हमारा जो इंसेक्ट्स होते हैं, जैसे हमारे बी होते हैं, बी क्या होते हैं, इन कोरोला के अंदर क्या होते हैं, घुसते हैं। तो बी क्या करते हैं, अपनी जो लॉन्ग टंग होती है वो थ्रस्ट करते हैं in search of nectar. Nectar की सर्च में क्या करते हैं, जो अपनी टंग होती है उन्हें अंदर डालते हैं। इन दिस स्ट्रगल जो विंग पेटल्स होते हैं हमारे of the flower are depress. इसके चक्कर में क्या होता है, जो हमारे जो विंग पेटल्स प्रेजेंट होते हैं वो क्या होते हैं, डिप्रेस्ड हो जाते हैं, नीचे चल जाते हैं अलॉन्ग द नील पेटल और फोर्स डाउन, मतलब वो फोर्स डाउन हो जाते हैं। एंड जो स्टेमन्स एंड स्टिग्मा होते हैं वो क्या होते हैं, एक दूसरे से under side body of the insects में क्या हो जाते हैं, टच हो जाते हैं। If this insects has already visited, अगर इस इंसेक्ट, ये जो इंसेक्ट्स जो बी हमारे इसके अंदर फ्लावर के अंदर जा रही है, अगर वो किसी और प्लांट्स में पहले से चली गई होगी और उसके बॉडी में अगर हमारा क्या है पॉलन ग्रेन स्टिक है, तो जो पॉलन ग्रेन है वो अब क्या हो जाएगा, हमारे स्टिग्मा पे ट्रांसफ़र हो जाएगा और न्यू फ्लावर क्या हो जाएगा हमारा अफेक्टिंग POLLINATION. और when the insects flies away it may turn carry some pollen grain of this flower to the other similar flowers. अब क्या होता है, उसने अपना जो कहीं से पॉलन ग्रेन्स लेके आई वो तो इस पर अटैच करवा दिया और इसमें अब POLLINATION हो गया, और जो इसके जो पॉलन ग्रेन्स थे उसके बॉडी में अटैच्ड हो गए। अब वो दूसरे फ्लावर को, सिमिलर फ्लावर्स को क्या कर सकती है, पॉलिनेट कर सकती है। तो हमारा क्या होगा, हाउएवर अगर हमारा जो cross pollination does not take place, this is very chance of self pollination in this case. अगर क्रॉस POLLINATION नहीं हुआ तो इसमें क्या हो सकता है, हमारा सेल्फ POLLINATION हो सकता है, क्योंकि जो हमारे जो स्टेमन्स है और जो कार्पल्स हैं वो एनक्लोज्ड है within the नील and more or less at the same level. क्योंकि अब क्या है, जो उसमें जो स्टेमन्स और जो हमारे जो आ, हमारा जो स्टेमन है और जो हमारे पोलन ग्रेन्स हैं, एंथर्स हैं, वो क्या एक ही साथ अटैच्ड हैं। तो क्या हो सकता है, इसमें हमारा जो सेल्फ POLLINATION आराम से हो सकता है। क्योंकि कभी कभार क्या होता है, कुछ कुछ प्लांट्स में हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्या बोलते हैं, वैसे POLLINATION करवाने की। क्रॉस POLLINATION का भी ऑप्शन होता है, सेल्फ POLLINATION का भी ऑप्शन है, क्योंकि दोनों अगर मेल और फीमेल प्लांट प्रेजेंट है और कुछ कारण नहीं हो पा रहा, जैसे हमने पढ़ा था सेल्फ स्टेरिलिटी था, उसमें क्या होता है पॉलन ग्रेन्स नहीं जा पाते अंदर तक और नहीं होता, तो उसे दूसरे उसी स्पीशीज़ के दूसरे प्लांट्स से ज़रूरत पड़ती है पॉलन ग्रेन्स की। तो इसमें क्या है, या तो फिर इसमें क्रॉस POLLINATION अगर नहीं होगा तो डेफिनेटली चांसेस है कि तो क्या हो सकता है, हमारा सेल्फ POLLINATION हो सकता है। तो इसमें जो आपको जो फ्लोरल स्ट्रक्चर बता रखा था बेसिकली इसलिए बताया था, पहले हमारा फ्लावर था, स्टैंडर्ड पेटल्स था, स्टैंडर्ड पेटल जो इसके बाहर कवर कर रहे हैं, फिर इसके अंदर विंग पेटल थे, फिर नील पेटल थे। तो इन इस जब इसमें कोई आएगा, आ, क्या बोलते हैं, हमारी बी आएगी, तो वो क्या इसमें बैठ के क्या करी थी, इन सबको उसने प्रेस किया है कि जो हमारे जो ये दोनों पार्ट्स थे वो एक साथ मिल जाएँ और आराम से जो हमारा जो POLLINATION है वो क्या हो जाए, आराम से हो जाए। तो ये था हमारा insects insect pollinated sweet pea. अब हम बात करते हैं विंड पॉलिनेटेड मेज़। अब मेज़ में क्या होता है, जो POLLINATION होता है विंड के कारण होता है, क्योंकि जब विंड जो हमारी जब ब्लो करती है, जो पॉलन ग्रेन्स हमारे जो एंथर्स होते हैं, एंथर्स कैसे होते हैं, वो जो जैसे आपने देखे होंगे जो जैसे इस वाले स्ट्रक्चर पे देखे हो आराम से, ठीक है, ये हमारा दे रखा है हमारा मेज़। तो इसमें क्या है, जो हमारा जो मेल इन्फ्लोरेंस है इसे हम टेसल कहते हैं। तो ये जो हमारे जो पॉलन ग्रेन्स है वो इसमें आराम से हैंगिंग की तरह प्रेजेंट होते हैं। जो हमारी जो विंड आती है वो इन पॉलन ग्रेन्स को अपने साथ क्या करती है, आराम से कैरी कर ला करके ले जा लेती है, क्योंकि जो हमारे जो एंथर्स होते हैं बहुत ज़्यादा लूजली अटैच्ड होते हैं हमारे फिलामेंट्स से, और अगर हल्की सी भी विंड आती है तो क्या हो जाता है, वो आराम से हिल जाते हैं। अगर शेक हो रहे हैं आराम से तो क्या हो रहा है, पॉलन ग्रेन्स आराम से क्या हो रहे हैं, कैरी हो जा रहे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा हल्के से अटैच्ड हैं। समझ में आया आपको? तो इसमें क्या होता है, जो pollen, the pollen blown away by the wind may fall on the feathery stigma of the female flowers. अब क्या होगा, जो पॉलन ग्रेन्स वहाँ से उड़ के चले गए, अब वो दूसरे आ, क्या बोलते हैं, सेम स्पीशीज़ के प्लांट में जाके उसमें क्या हो सकते हैं, जा सकते हैं और उनके स्टिग्मा में अटैच हो सकते हैं। क्योंकि जो हमारे जो फीमेल फ्लावर्स होते हैं उस उसका क्या होता है, जो सरफेस एरिया होता है लार्ज होता है, जिसके कारण वो आराम से क्या कर सकते हैं, अटैच हो सकते हैं। और जो मेल फ्लावर्स होते हैं वो हमेशा क्या होता है, जल्दी मैच्योर हो जाते हैं हमारे फीमेल फ्लावर से। सो इसमें क्या होता है, हमारे सेल्फ पॉलिनेशन के चांसेस कम होते हैं। सेल्फ पॉलिनेशन के चांसेस इसलिए कम है क्योंकि जो फ्लावर्स हैं वो क्या हो रहे हैं, डिफरेंट टाइम में मैच्योर हो रहे हैं। अगर सेम टाइम पे मैच्योर होते हैं तो उसका मतलब ये है कि सेल्फ पॉलिनेशन उनमें होगा ही होगा, ठीक है, क्योंकि चांसेस है सेल्फ पॉलिनेशन के, क्योंकि दोनों सेम टाइम पे हमारे मैच्योर हो रहे हैं। बट इसमें क्या हो रहा है, जो हमारे जो फीमेल की जो हमारे जो फीमेल पार्ट है वो नहीं हो पा रहा है, जो हमारे जो मैच्योर नहीं हो पा रहा है मेल पार्ट से पहले। तो सबसे पहले क्या हो रहा है, हमारे मेल पार्ट्स क्या हो रहा है, मेल फ्लावर पहले ही मैच्योर हो जा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि इसमें सबसे ज़्यादा किसके चांसेस हैं, हमारे क्रॉस पॉलिनेशन के चांसेस हैं। तो बेसिकली हमारा जो टेसल है इसमें से हमारे क्या होंगे, ये जो हमारे पॉलन ग्रेन से ये उड़ेंगे, दूसरे पार्ट्स ऑफ अ प्लांट में जाएंगे, उनके जो मेल इन्फ्लोरेंसेज हैं जैसे ऐसे प्रेजेंट होंगे अंदर की तरफ, इसमें क्या होंगे हमारे आराम से इनमें अटैच्ड होंगे स्टिग्मा में, और आराम से क्या होगा, इनमें पॉलिनेशन हो जाएगा। तो ये हमारा कौन सा एग्जाम्पल था, मेज़ का एग्जाम्पल था। आपने टेसल्स देखे भी होंगे धान पे, आराम से दिख जाते हैं मेज़ प्लांट में। अब हम बढ़ते हैं सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक की तरफ। अभी तक तो हमने सिर्फ पॉलिनेशन के बारे में देखा कि पॉलिनेशन के टी-, तीन टाइप्स होते हैं। अब पॉलिनेशन कैसे होता है, क्या उनके एडवांटेजेस होते हैं, क्या डिसएडवांटेजेस होती हैं, अब हमने उन सब चीज़ों के बारे में पढ़ लिया। अब हम बात करते हैं कि जब पॉलिनेशन हो जाता है उसके बाद कौन सा प्रोसेस होता है। उसके बाद जो प्रोसेस होता है उसे हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन। अब हम देखेंगे फर्टिलाइजेशन कैसे होता है हमारे प्लांट में। तो हमारा फर्टिलाइजेशन है, फर्टिलाइजेशन का मतलब ये होता है कि हमारा फ्यूजन हो रहा है of the nuclei of male and female gamete, मतलब हमारे मेल और फीमेल गैमेट का जो न्यूक्लियाई है उसका फ्यूजन हो रहा है। फ्यूजन का मतलब यूनियन, एक साथ जुड़ रहे हैं, उसे हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन। अब क्या होता है, जो हमारे जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उसमें क्या होता है, जो पॉलन ग्रेन होते हैं वो हमारा मेल गैमेट होता है, मैंने बताया था, क्योंकि पॉलन ग्रेन ही उड़ के जा रहा था तो बेसिकली वो क्या है हमारा मेल गैमेट है। और जो हमारा जो ओव्यूल प्रेजेंट होता है हमारे ओवरी के अंदर, वो हमारा क्या होता है, फीमेल गैमेट होता है।
तब आपको क्लियर हो गया कि जब हमारे जो फ्लावर्स होते हैं, मेल गैमेट क्या हो गया हमारा पोलन ग्रेन्स, और फीमेल गैमेट क्या हो गया हमारा ओव्यूल, जो हमारे प्रेजेंट होते हैं हमारे ओवरी में। तो ये बेसिकली हमारा स्ट्रक्चर है germination of pollen. Pollen grain का जो जर्मिनेशन होता है, पॉलन ग्रेन कैसे अटैच्ड होता है, ये हमारा स्टिग्मा है। मैंने आपको बताया था स्टिग्मा हमारे ऊपर वाले सरफेसेस होती है, ये हमारा स्टाइल है और ये हमारा अंदर क्या है हमारा ओवरी। तो अब देखिए ऊपर वाला जो प्लांट पार्ट है ये स्टिग्मा है। अब जैसे पोलन ग्रेन हुआ, कुछ कुछ पोलन ग्रेन्स क्या होते हैं जर्मिनेट नहीं कर पाते और उनकी ग्रोथ अंदर तक नहीं जा पाती। दिख रहा है ये फर्स्ट वाला, ये वाला, तो इसमें नहीं हो पा रहा है, तो हमारा जो पोलन ग्रेन है वो नहीं हुआ। जैसे हमने मैंने आपको बताया था सेल्फ स्टेरिलिटी, तो ऐसा होता है। दूसरा पोलन ग्रेन देखिए वो जर्मिनेट हुआ और उसकी ट्यूब आराम से जर्मिनेट हो गए इस ओवरी के अंदर आराम से चली गई है ओवी ओवरी के अंदर। तो इसे हम क्या कहेंगे पोलन ग्रेन। तो ये जो जो ट्यूब ये अंदर जाती है पोलन ग्रेन की, इसे हम क्या कहेंगे पोलन ट्यूब, और ये स्टाइल को क्रॉस करके जाती है। अब आपके इसके अंदर के स्ट्रक्चर देखिए, ये हमारा ओवरी है, ठीक है, और इसके अंदर हमारा ये ओव्यूल था, और ये हमारा क्या एम्ब्रियो सैक है। एम्ब्रियो सैक के अंदर हमारे सेल्स प्रेजेंट होते हैं। ये जो थ्री ऊपर सेल्स दिख रहे हैं आपको, वन टू थ्री, इन्हें हम एंटीपोडल सेल्स कहते हैं। ये जो दो न्यूक्लियस आपको दिख रहे हैं इसे हम पोलर न्यूक्लियाई कहते हैं। और ये जो तीन तीन सेल्स हमें नीचे की तरफ दिख रहे हैं इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं सिनर्जिड्स। सिनर्जिड्स इन दोनों को कहेंगे। और जो बीच वाला जो सेल होता है इसे हम क्या कहते हैं एग सेल, ठीक है। और ये हमारे जो पोलन ग्रेन्स हैं ये पोलन ग्रेन है। और ये जो नीचे जो हमारा जो पार्ट है इसे हम कहते हैं माइक्रोपिलाई। और ये हमारा क्या हो गया न्यूक्लियस हो गया। ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है आपका nucleus, embryo sac and ovary. ये हमारा क्या है, हमारा जर्मिनेशन दिखा रहा है। और ये हमारा पूरा स्ट्रक्चर है ओवरी के अंदर कि अब हमारा जो प्रोसेस होता है पॉलिनेशन के बाद फर्टिलाइजेशन वो कैसे होता है। तो ए वाला पार्ट तो मैंने बता दिया, pollen grain germinate on stigma, one pollen tube has entered ovule. तो एक पोलन ट्यूब हमारा जर्मिनेट हो गया और एंटर्ड हो गया हमारे ओव्यूल में। बी पार्ट हमारा, बी पार्ट ये जो हमारा जो बी पार्ट है ये हमारा दिखा रहा है अब मैच्योर पोलन ग्रेन। हमारा पोलन ग्रेन का जो स्ट्रक्चर है वो ये है बी पार्ट वाला। तो इसमें क्या होता है, दो टाइप के जो न्यूक्लियस होते हैं, पहला होता है हमारा ट्यूब न्यूक्लियस, दूसरा होता है हमारा जनरेटिव न्यूक्लियस। और जो बाहर की जो लेयर होती है उसे बोलते हैं हम एक्साइन, और जो हमारी जो अंदर की लेयर होती है उसे हम कहते हैं इंटाइन। तो ये हमारा स्ट्रक्चर है बी। फिर हमारा ये सी जो स्ट्रक्चर्स हैं ये आपको दिखा रहा है कि अब हमारा क्या कर रहा है, जो पॉलन ट्यूब है वो हमारा जर्मिनेट कर रहा है। तो जर्मिनेट कर रहा है तो अब हमारा क्या है, ये पॉलन ट्यूब बन रही है। तो इसमें हमारे न्यूक्लियस प्रेजेंट है, यही जो न्यूक्लियस थे हमारे ट्यूब न्यूक्लियस और जनरेटिव न्यूक्लियस। तो ट्यूब न्यूक्लियस आ गया और दूसरा हमारा क्या है जनरेटिव न्यूक्लियस। तो इसे ही जो जो हमारे जो न्यूक्लियस होते हैं इन्हें ही हम क्या कहते हैं हमारे स्पर्म न्यूक्लियाई। यही हमारा क्या होता है फ्यूज होते हैं हमारे एग सेल के साथ, और तभी जाके हमारा क्या होता है जर्मिनेशन होता है।
अब हम यहाँ पे देखिए पॉलन ग्रेन क्या होता है। पॉलन क्या होता है? Mature pollen grain is a cell within a double wall. जो हमारा मैच्योर पॉलन ग्रेन होता है उसमें दो टाइप की क्या होती है, cell wall, cell double wall present होती है। पहली वाली जो आउटर होती है उसे हम क्या कहते हैं, हमारी एक्साइन कहते हैं, और जो हमारी जो इनर होती है उसे हम कहते हैं इंटाइन कहते हैं। और जो हमारा जो न्यूक्लियस होता है वो दो पार्ट में डिवाइडेड होता है, वो मैंने आपको बता दिया। एक हमारा ट्यूब न्यूक्लियस होता है और एक हमारा जनरेटिव न्यूक्लियस होता है। अब मैं यहाँ पे बताती हूँ, जैसे हमारा जो न्यूक्लियस है, ये हमारा न्यूक्लियस है दो पार्ट में डिवाइड हो गया। ये न्यूक्लियस है तो एक हो गया हमारा, एक हो गया ट्यूब, दूसरा हो गया जनरेटिव। तो हमारा न्यूक्लियस ऐसे करके डिवाइड हो जाता है दो पार्ट में। तो हमारा जो जनरेटिव होता है वही हमारा क्या होता है, मेल न्यूक्लियस होता है, और इसी से हमारा क्या बनता है, यही हमारा, यही हमारे मेल न्यूक्लियाई होते हैं जो मतलब जो हमारा फ्यूजन में हेल्प करते हैं। हमारा जो जनरेटिव न्यूक्लियस होता है वही हमारा मेल न्यूक्लियस बनाता है। इस स्टेज में क्या होगा, जो हमारे जो पॉलन ग्रेन है वो ट्रांसफ़र होंगे हमारे स्टिग्मा पे, और जब स्टिग्मा पे ट्रांसफ़र हो जाएंगे तो हमारा क्या हो गया, पॉलिनेशन हो गया। अब क्या होता है, अब उसके बाद क्या होता है, जो हमारा जो पॉलन ग्रेन होता है वो चेंजेस करता है। अब वो चेंजेस कैसे करता है, ये जो चेंजेस दिखा रहे हैं, चेंजेस क्या होता है, पॉलन ग्रेन अटैच होता है हमारे स्टिग्मा में जाता है। उसके बाद क्या होता है, पॉलन ट्यूब फॉर्म करता है, और वो जो पॉलन ट्यूब होती है वो हमारे स्टाइल के अंदर से चली जाती है कि वो किस पे पहुंच सके, हमारे ओवरी तक जा सके। अब हम बात करते हैं ओव्यूल की। ओव्यूल क्या है, हमारा फीमेल गैमेट है। जो ओव्यूल है वो क्या है, हमारा इनर पार्ट ऑफ ओवरी, मतलब ओवरी का जो अंदर का हिस्सा है उसे हम क्या कहते हैं, ओव्यूल कहते हैं। और जो ओव्यूल होता है वो हमारा क्या बनाता है, हमारे सीड बनाता है। मतलब आगे जाके जो ओव्यूल है वो क्या बनेगा, हमारा सीड बनेगा, क्योंकि सीड ही हमारा फर्टिलाइजेशन के बाद जो बनती है चीज़ उसे हम सीड कहते हैं। और जो ओवरी होता है वो हमारा फ्रूट बनता है। और फ्रूट क्या होता है, फ्रूट के अंदर क्या होता है, हमारा सीड होता है। हमने आम खाया होगा तो आम का जो बाहर का जो हिस्सा हो गया, जो फ्रूट हमारा है वो है हमारा ओवरी, और जो हमारी जो सीड है उसके अंदर वो क्या है, हमारा ओव्यूल। समझ में आया ओवरी और ओव्यूल के बारे में। तो जो हमारा single, single ovule producing single needed fruit, जो हमारा सिंगल ओव्यूल होता है वो हमारा क्या होता है, एक सिंगल सीडेड फ्रूट बनाता है। एग्जाम्पल मैंगो, मैंने बताया था मैंगो में क्या होता है, एक ही सीड प्रेजेंट होता है। और कुछ अगर जिसमें बहुत ज़्यादा ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं वो बहुत ज़्यादा मैनी सीडेड फ्रूट बनाते हैं, मतलब उसमें सीड्स ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रेजेंट, जैसे ऑरेंजेस वगैरह हो गया, उसमें जो सीड्स होते हैं उनकी क्वांटिटी ज़्यादा होती है, क्योंकि उसमें जो ओव्यूल्स है उनकी क्वांटिटी भी क्या है, बहुत ज़्यादा है। जब अगर ओव्यूल्स ज़्यादा होंगे तो सीड फॉर्म क्या होंगे, ज़्यादा होंगे।
तो जो हमारे ओव्यूल्स होते हैं उसमें दो प्रोटेक्टिव कवरिंग्स होती है जिन्हें हम इंट्यूगमेंट्स कहते हैं। मतलब ओवरी में भी क्या है, दो प्रोटेक्टिव कवरिंग है, उन्हें इंट्यूगमेंट्स कह रहे हैं। The integuments leave a small opening of the micropyle at the end of one tube. तो एक इंट्यूगमेंट्स की एक छोटी सी ओपनिंग प्रेजेंट होती है, जैसे ये जो मैंने दिखा रखा माइक्रोपाइल, ये जो हमारे नीचे का हिस्सा है ये माइक्रोपाइल है, तो इस, इसमें हमारे इंट्यूगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, छोटा सा एंड छोड़ा हुआ रहता है हमारा। माइक्रोपाइल में इतना छोटा सा हमारी स्पेस इसलिए छोड़ी होती है कि हमारा जो पोलन ट्यूब है वो क्या कर सकें, हमारे ओव्यूल के अंदर एंट्री ले सके। Enclosed by the integuments is the nucellus, a mass of food laden cells. अब जो हमारा जो न्यूसेलस जो प्रेजेंट होता है ये क्या होता है, mass of food laden cells, इसमें क्या होता है, फ्रूट, फूड प्रेजेंट होता है। And further inside the nucellus is the embryo sac, और न्यूसेलस के अंदर क्या होता है, हमारा एम्ब्रियो सैक प्रेजेंट होता है। आप देख पा रहे होंगे ये हमारा एम्ब्रियो सैक है। तो एम्ब्रियो सैक में क्या होता है, हमारे, अ, ये जो आठ टाइप के सेल, मतलब आठ सेल्स प्रेजेंट होते हैं। तीन सेल्स तो मैंने बता दी एंटीपोडल, फिर तीन हम दो हमारे सिनर्जिड्स, एक हमारा एग सेल प्रेजेंट होता है और दो हमारे पोलर न्यूक्लियाई हमारे किसमें प्रेजेंट होते हैं, एम्ब्रियो सैक में प्रेजेंट होते हैं। अब इसमें बता रहा है कि एक ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, ई वाला जो पार्ट है हमारा, ये ओव्यूल है हमारा। तो जैसे मैंने इसमें बताया, इसमें क्या है हमारा माइक्रोपाइल है, ये जो छोटी सी एंड छोड़ा हुआ है, ये हमारे इंट्यूगमेंट्स हो गए जो हमारे स्ट्रक्चर्स को बना रहे हैं, ठीक है। और ये जो पोलन ट्यूब है इसे एंट्री करके दिखा रहा है। तो ये हमारा क्या एक पूरा ओव्यूल है और इसके बाहर एक जो लेयर है इसे न्यूसेलस इसलिए कह रहे हैं कि इसमें क्या हमारा फूड मटीरियल प्रेजेंट है। अब हमारा क्या होता है, दो फर्टिलाइजेशन होते हैं, ठीक है। तो तभी हम इसे क्या कहते हैं, डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। पहला क्या होगा, जो हमारे जो दो पोलर न्यूक्लियाई है वो हमारा सेकेंडरी न्यूक्लियस बनाएंगे and then one sperm nuclei form the pollen tube unites with the secondary nucleus to form endosperm. अब क्या होगा, जो आपको ये दिख रहा है पोलर न्यूक्लियाई जो प्रेजेंट है हमारे इस सेल के अंदर, ये पोलर न्यूक्लियाई, इससे क्या होता है, एक हमारा मेल न्यूक्लियस इसके साथ अटैच होता है, मतलब ये दोनों फ्यूज़ करके तो पहले हमारा क्या बनाते हैं, सेकेंडरी न्यूक्लियस बनाते हैं। जब ये एक दूसरे के साथ फ्यूज़ हो जाते हैं तब इनके साथ एक, एक मेल गैमेट्स और फ्यूज़ होता है, क्योंकि हमारे पास कितने गैमेट्स बनते हैं, दो मेल गैमेट्स बनते हैं, क्योंकि जनरेटिव क्या बनाता है, दो मेल न्यूक्लियस बनाता है। तो एक न्यूक्लियस तो इनके साथ क्या होता है, फ्यूज़ हो जाता है, तो उसे फ्यूज़ करके हम क्या कहेंगे, एंडोस्पर्म कहेंगे। तभी इसे हम ट्रिपल फ्यूजन भी कहते हैं। ट्रिपल फ्यूजन इसलिए कहते हैं क्योंकि दो पोलर न्यूक्लियाई और एक वन स्पर्म न्यूक्लियस एक साथ फ्यूज़ करता है, तो इसे हम थ्री न्यूक्लियाई फ्यूजन कहेंगे, तो हम इसे ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं। तो ये तो हमारा हो गया पहला फर्टिलाइजेशन। दूसरा फर्टिलाइजेशन क्या होता है, जो अदर स्पर्म न्यूक्लियस होता है वो हमारा एंटर होता है एग सेल के अंदर और सिनर्जिड्स के मदद के द्वारा वो क्या होता है, बाद में जाके जो हमारे सिनर्जिड्स ये जो प्रेजेंट होते हैं एग सेल के आसपास, ये दोनों के दोनों बाद में जाके डिजनरेट हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। बट जो हमारा क्या होता है, जो मेल न्यूक्लियस होता है वो एग सेल के साथ क्या होता है, यूनाइट हो जाता है और इसमें क्या होता है हमारा सेकेंड फर्टिलाइजेशन। तो ये क्या होगा हमारा सेकेंड। तो दो टाइप के फर्टिलाइजेशन होते हैं। पहला फर्टिलाइजेशन जब पोलर न्यूक्लियाई मेल न्यूक्लियाई के साथ अटैच हो रहा है, फिर दूसरा क्या होता है, हमारा जो एग सेल है, मेन सेल है, वो हमारे क्या बोलते हैं मेल गैमेट्स के साथ क्या हो रहा है, फ्यूज़ हो रहा है। तो ये दो टाइप के फर्टिलाइजेशन है। तो अब हम देखते हैं कि एम्ब्रियो सैक में कितने ज़्यादा हमारे प्रेजेंट होते हैं। तो एम्ब्रियो सैक में हमारे पूरे सात सेल प्रेजेंट होते हैं। तीन हमारे एंटीपोडल सेल्स हो गए, तीन हम आ, क्या बोलते हैं, तीन जो सेल्स होते हैं वो माइक्रोपिलर एंड में होते हैं। जैसे एक सेल, एक एग सेल हो गया, दो सिनर्जिड्स हो गए, तो तीन सेल्स तो ये प्रेजेंट हो गए। तीन सेल्स हमारे अपोजिट एंड में प्रेजेंट होते हैं जिसे हम एंटीपोडल सेल्स कहते हैं। फिर एक हमारा लार्जेस्ट सेल प्रेजेंट होता है, central cell. The central cells is differentiate containing two nuclei called polar nuclei. अब एक लार्ज सेल आपको प्रेजेंट हो गया, पोलर न्यूक्लियाई के बारे में बात कर रहे हैं। अब हम इसे दो नहीं गिन रहे, एक ही गिन रहे हैं, क्योंकि अब वो क्या हो चुका है, फ्यूज़ हो चुका है, तो उसे हम क्या कहेंगे, सेंट्रल सेल कहेंगे। अब हम बात करते हैं germination of a pollen grain. जो हमारा जो पॉलन ग्रेन का जर्मिनेशन कैसे होगा हमारे स्टिग्मा के अंदर और वो हमारे एम्ब्रियो सैक तक कैसे पहुंचेगा, उसके बारे में हम देखेंगे। जो हमारा जो पॉलन ग्रेन है वो तभी जर्मि जर्मिनेट अगर हो गया तभी जाके हमारा प्रोसेस हो रहा है फर्टिलाइजेशन का। अगर वो जर्मिनेट नहीं हो पाता है तो कुछ टाइम बाद वो क्या हो जाता है, डिसइंटीग्रेट हो जाता है। जो हमारे पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं। पॉलन ग्रेन हमारा तभी जर्मिनेट होगा जब क्या बोलते हैं उसे स्टिग्मा क्या कर रहा है और शुगर प्रोवाइड कर रहा है, क्योंकि उसे शुगर की ज़रूरत पड़ती है, जिसकी वजह से क्या होता है वो जर्मिनेट हो पाता है। जैसे the pollen grains on falling on the stigma is stimulated to germinate due to the secretion of sugars. Sugars का सिक्रेशन की ज़रूरत पड़ती है उन्हें। तो क्या होता है, जो हमारा जो पॉलन ट्यूब पॉलन ट्यूब कैसे फॉर्म होती है, एक्साइन जो लेयर प्रेजेंट होती है हमारी पॉलन ग्रेन की जो आउटर लेयर होती है वो हमारी क्या है, पॉलन ट्यूब को फॉर्म करती है। और जो पॉलन ट्यूब की जो टिप होती है उसमें हमारा क्या होता है, दो जनरेटिव और ट्यूब न्यूक्लियस दोनों प्रेजेंट होते हैं। तो जो जनरेटिव न्यूक्लियस होता है वो हमारा क्या बनाता है, दो टाइप से दो मेन न्यूक्लियाई बनाता है, तो उसे हम स्पर्म न्यूक्लियाई कहते हैं, जो आगे जाके हमारे फर्टिलाइजेशन में मदद करेगी। और जो हमारा जो ट्यूब न्यूक्लियस होता है वो बेसिकली हमारे पोलन ट्यूब को गाइड करता है हमारे एम्ब्रियो सैक तक पहुंचने के लिए। जैसे ही हमारा जो पॉलन ट्यूब है एम्ब्रियो सैक तक पहुंच जाता है तो हमारा जो ट्यूब न्यूक्लियस होता है वो आगे जाके क्या हो जाता है, डिसइंटीग्रेट हो जाता है। इसमें क्या होता है, आगे जाके वो डिसइंटीग्रेट हो रहा है।
तो अब जैसे वो जब डिसइंटीग्रेट हो जाता है हमारा क्या बोलते हैं, अ, हमारा ट्यूब न्यूक्लियस, तो जो हमारा जो पोलन, अ, ट्यूब, पोलन ट्यूब है वो हमारे एम्ब्रियो सैक के अंदर एंटर लेती है। एंटर लेने के बाद क्या होती है, वो अपने जो स्पर्म न्यूक्लियाई उन्हें क्या कर देती है, रिलीज़ कर देती है। जब वो अपने स्पर्म न्यूक्लियाई को रिलीज़ कर देती है तो हमारा जो स्पर्म न्यूक्लियाई होता है वो हमारा क्या बोलते हैं, अ, एग सेल के साथ फ्यूज़ होता है और हमारा क्या बना देता है, जाइगोट बना देता है। जब हमारा जाइगोट बन जाता है उसके बाद जो हमारा जो अदर स्पर्म होता है वो हमारा क्या करता है, सेंट्रल सेल पे जाता है। सेंट्रल सेल में क्या हमारे दो पोलर न्यूक्लियाई प्रेजेंट है, उनके साथ वो फ्यूज़ होके क्या करता है, ट्रिपल फ्यूजन करता है, क्योंकि तीन न्यूक्लियाई एक साथ फ्यूज़ हो जाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, एंडोस्पर्म। आगे जाके वो क्या बनाते हैं, हमारा एंडोस्पर्म बनाता है। तो इन दोनों फर्टिलाइजेशन जो हमारे हो जाते हैं, इन दोनों फर्टिलाइजेशन को हम क्या कहते हैं, डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं, कि दो फर्टिलाइजेशन हमारे हो रहे हैं प्लांट में। उसके बाद हम देखेंगे कि जो हमारे जो फ्लोरल प्लांट्स थे जो हमारे हेल्प कर लेते हैं फर्टिलाइजेशन में, उनका क्या होता है जब हमारा फर्टिलाइजेशन प्रोसेस हो जाता है। अब हमारा क्या होता है, जो पेटल्स होते हैं, स्टेमन्स होते हैं और स्टिग्मा स्टाइल, वो क्या हो जाते हैं, जनरली फॉल ऑफ, वो विदर हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं, फॉल ऑफ हो जाते हैं। किसी किसी में क्या होता है, जो हमारा जो कैलियक्स होता है वो प्रेजेंट होता है हमारे ड्राइड और श-, अ, अच्छी कंडीशन में प्रेजेंट होता है। एप्पल और, अ, अमरूद जो होते हैं हमारे, सेब और अमरूद, उनमें क्या बोलते हैं, हमारे जो ड्राइड सेपल्स प्रेजेंट होते हैं, सूखे जो सेपल्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं हमारे। और आपने देखा होगा जो बैगन होते हैं, बैगन में तो आपको सेपल्स दिखते हैं, सेपल्स प्रेजेंट होते हैं हमारे बैगन में। तो किसी किसी में प्रेजेंट होते हैं, किसी किसी में नहीं होते हैं। मैक्सिमम फॉल ऑफ ही हो जाते हैं, बट किसी में प्रेजेंट हो जाते हैं। तो जो हमारी ओवरी है वो हमारा क्या बना देती है, फ्रूट बनाती है। और जो उसकी ओवेरियन जो वॉल प्रेजेंट होती है वो हमारी फ्रूट वॉल बनाती है। जो ओवरी वॉल होती है या तो कैसी हो सकती है, ड्राई हो सकती है या हार्ड हो सकती है या फ्लैशी हो सकती है, बट वो डिपेंड करता है हमारे फ्रूट में कि वो फ्रूट किस टाइप का है, ठीक है। उसके बाद जो हमारे जो ओव्यूल्स हैं वो हमारे क्या बनाते हैं, सीड्स बनाते हैं। अगर हमारे फ्रूट में वन और मोर सीड्स प्रेजेंट है तो वो हमारे किससे डेवलप हो रहे हैं, वन और मोर ओव्यूल से डेवलप हो रहे हैं, जो हमारे किससे अटैच्ड है, ओवरी पे अटैच्ड है by the means of placenta. Placenta पे जो अटैच्ड होता है हमारे ओवरी, उसमें जो ओव्यूल्स प्रेजेंट है उसके हिसाब से हमारे वन और टू और मोर सीड्स क्या हो रहे हैं, फॉ-, मिलते हैं हमारे फ्रूट्स में। किसी किसी में हमने देखा होगा जैसे आम है, आम में तो एक ही सीड दिखता है आपको, और आपने, अ, सेब देख लिया उसमें दो तीन सीड्स प्रेजेंट होते हैं। तो वो जितने ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं उसके हिसाब से क्या होता है, हमारे सीड्स प्रेजेंट होते हैं हर फ्रूट में।
और जब हमारा जब फ्रूट जो होता है वो राइप हो जाता है, पक जाता है, तो उसके बाद क्या होता है, जो उसके अंदर के जो सीड्स होते हैं वो रिलीज़ आउट हो जाते हैं, बाहर रिलीज़ हो जाते हैं। उसके बाद वो किसमें फॉर्म हो जाते हैं, new part of a new part, new plants में क्या होते हैं, ग्रो होने लग जाते हैं इन अ सूटेबल कंडीशन। जैसे उन्हें कंडीशन अच्छी मिलती है तो वो क्या हो जाते हैं, नया प्लांट बना देते हैं। तो ये प्रोसेस होता है, फर्टिलाइजेशन हो रहा है, उसके बाद उसमें सीड कंटेंट है और वही सीड आगे जाके क्या करती है, हमारा न्यू पार्ट, न्यू प्लांट बना देती है। तो ये क्या हमारा प्रोसेस है, पॉलिनेशन हो रहा है, पॉलिनेशन के बाद हमारा फर्टिलाइजेशन हुआ, उसके बाद हमारा सीड बना और सीड हमारा क्या बना रहा है, वही नया प्लांट बना रहा है। तो ये जो प्रोसेस है वो एक साइकिल है, ये जो साइकिल है हमारी चलती रहती है और इसी साइकिल के कारण जो हमारी जो स्पीशीज़ है वो क्या होती है, डिवाइड हो रही है, मतलब बेसिकली अपना रिप्रोड्यूस कर रही है, दूसरी फॉर्म भी बना रही है। तो यहाँ हमें चार्ट दे रखा है, इसमें ये बता रखा है कि हमारे जो पार्ट थे वो किस में आगे जाके कैसे बन जाते हैं। जैसे हमारा ओवरी है वो हमारा फ्रूट बन जाता है, ओवरी वॉल हमारी पेरिकार्प, पेरिकार्प मतलब जो हमारी आउटर लेयर है फ्रूट की उसे हम पेरिकार्प कहेंगे। ओव्यूल हमारा सीड बन जाता है, प्लेसेंटा हमारा स्टॉक ऑफ द सीड हो जाती है, जो प्लेसेंटा प्रेजेंट रहती है किसी किसी उसमें फॉर्म में। उसके बाद हम बात करते हैं आउटर इंट्यूगमेंट जो होता है वो हमारा टेस्टा बनाता है। इनर इंट्यूगमेंट मैंने बताया था, जो इंट्यूगमेंट्स हमारे प्रेजेंट रहते हैं वो क्या बनाते हैं, जो आउटर वाला होता है वो हमारा टेस्टा बना देता है, जो इनर वाला होता है वो हमारा टेगमेन बना देता है। ये हमारे क्या होते हैं, सीड कोड होते हैं, जो हमारे सीड उसमें दो कोड प्रेजेंट होते हैं, टेस्टा एंड टेगमेंट। जो हमारा जो सेकेंडरी न्यूक्लियस प्रेजेंट था वो हमारा क्या बनाता है, आगे जाके एंडोस्पर्म बना देता है, क्योंकि उसके साथ क्या हो गया, हमारा मेन न्यूक्लियाई भी क्या हो गया, ऐड हो गया। जो हमारे एग सेल और सिनर्जिड्स हैं वो हमारे क्या बना देते हैं, एम्ब्रियो बनाते हैं। और जो हमारे जो एंटीपोडल सेल्स जो प्रेजेंट थे वो क्या होते हैं, हमारे डिसऑर्गेनाइज हो जाते हैं, मतलब हट जाते हैं, जैसे मैंने बताया था। ये जो इंट्यूगमेंट्स दिख रहे हैं ये तो हमारे टेस्ट आउटर वाले टेस्ट और टेगमेंट बनाते हैं, और जो हमारे जो एंटीपोडल सेल्स है आगे जाके क्या होता है, डिसऑर्गेनाइज मतलब हट जाते हैं वहाँ से। तो ऐसा होता है कि फर्टिलाइजेशन के बाद हमारी जो प्रोसेस है वो ऐसा फॉर्म हो जाता है, आगे जाके वो चीज़ें दूसरी चीज़ों में क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। ये जो पॉइंट्स टू रिमेंबर है बच्चों, ये आपको पता होना चाहिए। जैसे जो हमारा सेल्फ पॉलिनेशन है वो बेसिकली क्या करता है, हमारे जो पेरेंटल कैरेक्टर्स हैं उन्हें प्रिजर्व करता है और हमारी जो वीकर जनरेशन है उसे फॉर्म हो जाती है, वीकर जनरेशन फॉर्म होती है। बट क्रॉस पॉलिनेशन में क्या होती है, हमारी जो हेल्दियर जनरेशन फॉर्म होती है और हमारी क्या होती है, न्यू वेराइटीज़ बनती है। और प्लांट्स ने बहुत सारे मेथड्स इवॉल्व किए हैं कि वो क्रॉस पॉलिनेशन फेवर करें। अगर क्रॉस पॉलिनेशन नहीं होगा तो हमारी नई वेराइटीज़ नहीं बन नहीं बनेगी, और अगर क्या नहीं बनेगी तो आगे जाके अच्छा नहीं होगा। तो क्रॉस पॉलिनेशन से क्या होता है, हमारी न्यू वेराइटीज़ बन रही है और हमारा जो प्लांट है वो और ज़्यादा क्या हो रहा है, उसमें अलग अलग वो अडेप्ट कर रहे हैं चीज़ें, वो अलग अडेप्ट कर रहे हैं चीज़ें, तो आराम से क्या कर सकता है, इन्वायरमेंट में काफ़ी समय तक सर्वाइव कर सकता है। तो सर्वाइवल के लिए भी हमें क्रॉस पॉलिनेशन क्या है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
उसके बाद अगर हम इंसेक्ट्स पॉलिनेटिंग फ्लावर्स की बात कर रहे हैं तो इंसेक्ट्स पॉलिनेटिंग होंगे तो वो लार्ज होंगे, ब्राइटली कलर्ड होंगे, उन पर सेंट और नेक्टर क्या होना चाहिए, प्रेजेंट होना चाहिए, और उनके क्या होना चाहिए, उसकी स्टिकी पॉलन और स्टिकी स्टिग्मा प्रेजेंट होगा उन पर। अगर हम विंड पॉलिनेटिंग फ्लावर्स की बात कर रहे हैं तो स्मॉल होते हैं, ना उनमें नेक्ट्रीज प्रेजेंट होती है, डल कलर्ड के होते हैं, उनका जो पॉलन होता है वो लाइट और बहुत ज़्यादा ड्राई होता है, इसलिए लाइट और ड्राई होता है कि आराम से वो इनके कारण क्या हो सकें, कैरी हो सकें। फिर हमारे जो पॉलन ग्रेन है वो स्टिग्मा में जनरेट होते हैं। जर्मिनेट होने के बाद वो क्या बनाते हैं, पॉलन ट्यूब बनाते हैं। पॉलन ट्यूब इसलिए बनाते हैं कि वो आराम से किस पे पहुँच सकें, हमारे एम्ब्रियो सैक में पहुँच सकें। और फर्टिलाइजेशन के बाद जितने भी जो हमारे जो पार्ट्स होते हैं फ्लोरल पार्ट्स, वो ड्राई हो जाते हैं, फॉल ऑफ हो जाते हैं। बट हमारा ओवरी क्या बनाता है, हमारा फ्रूट बनाता है, और हमारे ओव्यूल्स क्या बनाते हैं, हमारे सीड बनाते हैं। तो बच्चों आपको अब समझ में आ गया होगा, आपने फ्लावर चैप्टर पढ़ा है, फ्लावर के बाद आपने POLLINATION AND FERTILIZATION पढ़ा, तो फ्लावर में आपने पूरा इसका रिप्रोडक्टिव पार्ट के बारे में देखा था। इस चैप्टर में आपने पूरा देखा कि उसको कैसे पॉलिनेशन करते हैं, कैसे उनका फर्टिलाइजेशन होता है और आगे जाके वो कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं। तो ये पूरे पॉइंट थे बच्चों। आई होप आपको बहुत अच्छा लगा हो ये लेक्चर, आपको ये सेशन पसंद आया होगा। तो अब हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं हमारा चैप्टर ख़त्म। बच्चों अगली बार दोबारा से आपको ये टीचर मिलेगी। तो बाय बच्चों, थैंक यू सो मच।